Dosto आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Facebook page का जो Username होता है वो Mobile se kaise change kar sakte hain। हाँ दोस्तों, आपको लैपटॉप, कंप्यूटर, पीसी वगैरह किसी की भी ज़रूरत नहीं है, आप Mobile se Facebook page का Username change kar sakte hain। तो इसके लिए क्या करना होगा, तो दोस्तों गूगल पर आपको जाना होगा। तो आप गूगल पर जाइएगा। गूगल पर जाने के बाद में आपको यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा दोस्तों। अब दोस्तों सबसे पहले तो ये बता दूँ, यदि आपने अभी तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दें और दोस्तों video को लाइक करके कमेंट बॉक्स में फेसबुक लिख दें। इतना सा काम आप कर दीजिएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे फेसबुक लॉगिन कर लेना है। तो हमारे यहाँ फेसबुक पर जाते हैं। फेसबुक पर जाने के बाद में मैंने यहाँ पे ऑलरेडी आईडी लॉगिन कर रखी है, तो यहाँ पे मैंने इस टाइप से लॉगिन कर ली है। अब ऊपर आपको राइट साइड में थ्री डॉट्स दिखाई देंगे, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में नीचे आप देखेंगे डेस्कटॉप साइट दिखेगी, तो इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर सबसे ऊपर m dot facebook dot com लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये फेसबुक लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। इसके जस्ट सामने राइट साइड में एक पेंसिल का साइन दिख रहा है दोस्तों, तो इस पेंसिल के साइन पे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों क्लिक करने के बाद में ऊपर आप देखेंगे आपको वेबसाइट दिख रही होगी एच टी टी पी एस, और यहाँ पे आप देखेंगे आपको डब यहाँ पे स्लैश दिखेंगे, double slash M dot Facebook dot com. तो दोस्तों यहाँ पे एम डॉट लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पे एम की जगह पर एम को आपको हटाना है। मैंने यहाँ पे एम हटा दिया। अब यहाँ पे डब्लू ई बी ये आपको लिख देना है, डब्लू ई बी ये आपको लिख देना है और दोस्तों और इसको सर्च कर लेना है। यहाँ पे सर्च करने के बाद में दोस्तों इससे क्या होगा, यहाँ पे तो हमने प्रोफाइल ओपन कर रखी है। अब इससे पेज को स्विच कर सकते हैं, यानी पेज को ओपन कर सकते हैं इस वेबसाइट, ये हमने लिखा था ना वेब, इससे। तो अब अब मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा दोस्तों सब कुछ। तो मैं यहाँ पे जूम करता हूँ इसको, और जूम करने के बाद में राइट साइड में आप देखेंगे यहाँ पर आपको लोगो दिखाई देगा, आपकी प्रोफाइल का लोगो जो भी है वो दिखाई देगा। तो हम इस लोगो पे क्लिक करेंगे, यानी कि हमारी प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है सी ऑल प्रोफाइल्स, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप देखेंगे मेरे इतने सारे पेज हैं दोस्तों, आप खुद देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक पेज है नीचे सेकंड लास्ट नंबर का, वेराइटी वेरिटी न्यूज़, सॉरी वेरिटी न्यूज़ है, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये वेरिटी न्यूज़ में स्विच हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो मैं अब इसको जूम कर लेता हूँ, और जूम करने के बाद में आप देखेंगे यहाँ पर आपको ऊपर राइट साइड में आपका पेज का लोगो दिखाई देगा, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिखेगा। दोस्तों आपको बता देता हूँ, आपको अपने Mobile se फेसबुक पे जो लाइट ऐप होता है, F B lite app, Facebook का लाइट ऐप होता है ना, उसको अनइंस्टॉल कर देना, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप जब इस पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे तो वो फेसबुक लाइट ऐप ओपन हो जाता है, तो उसमें ये फीचर अवेलेबल नहीं होता है, तो उसको अनइंस्टॉल करने के बाद में ये काम कीजिएगा। तो यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे सेटिंग्स पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे ही सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको नेम एंड Username दोनों दिखाई देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको नेम एंड Username दोनों दिखाई देंगे। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ से दोनों चेंज करेंगे Username. तो हम इसको ऐसे राइट में होंगे, यहाँ पे एडिट का ऑप्शन दिखेगा Username के सामने, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर रोचक जानकारी है, तो मैं यहाँ पे इसको कर देता हूँ वेरिटी, यहाँ पे वेरिटी न्यूज़, ये मैं यहाँ पे डाल दूँगा दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे ये डाल दिया है। अब आप देखेंगे यहाँ पे वेरिटी न्यू न्यूज़ मैंने डाल दिया है और ये यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ क्योंकि ये Username अवेलेबल है। आप देख सकते हैं Username इज़ अवेलेबल. तो मैं यहाँ पे इसको सेव चेंज पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे आप सेव चेंज का ऑप्शन देख रहे हैं, इस पे मैं क्लिक कर दूंगा। इस पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो मेरे पेज का Web Address है, यानी कि जो Username है, वो यहाँ पे से चेंज हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड पूछ रहा है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे अपने पासवर्ड डाल दूंगा, यानी आपके फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड क्या है वो आपको यहाँ पे डालना होगा। तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया है। पासवर्ड डालने के बाद में यहाँ पे हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में हमारे Facebook page का जो Username है वो चेंज हो जाता है, Web Address चेंज हो जाता है दोस्तों। यहाँ पे ये अभी चेंज हो जाएगा, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है you need to switch to ManmohanSingh। तो दोस्तों आपको यहाँ पे आपके जो मेन अकाउंट है, प्रोफाइल है, उसको स्विच कर लेना है कंटिन्यू पे क्लिक करके। अब हमने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे हमारे जो पेज है उसका Username चेंज हो चुका है दोस्तों Facebook Page का। अब वो कैसे पता लगेगा, तो हम जाते हैं फेसबुक ऐप पर। Facebook ऐप पर आप जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फेसबुक जो अपना मेन अकाउंट है वो लॉगिन कर लूँगा यहाँ से। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे अपना अकाउंट लॉगिन कर लिया। अब मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ अपना Facebook Page सर्च करूँगा वेरिटी न्यूज़। मैंने ये सर्च किया। यहाँ पे सर्च करने के बाद में ये आ गया पेज। ये पेज आने के दोस्तों ये मेरा पेज है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं जा कर के। अब इसको यहाँ पे हमने स्विच कर लिया। अब यहाँ पे इसको हम यहाँ पे थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे अब आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है वेरिटी न्यूज़, यानी कि ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये लिंक देख रहे हो ना, इसके स्लैश के बाद में आप वेरिटी न्यूज़ देखेंगे तो आपका Username चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने Facebook Page का Username चेंज कर सकते हैं।